आजका फर्स्ट वर्ड है सिंदूर इंग्लीश में बट है वर्मीलियन नेक्स्ट वर्ड वी हैव जनियू जनियू को इंग्लीश में कहते हैं सेकर्ड थ्रेड नेक्स्ट वी हैव लॉंग जो हम पुजा में यूज करते हैं इसके लिए वर्ड है कलव नेक्स्ट वर्ड वी हैव पान के पत्ते इसके लिए है बैटर लीवस तुलसी के पत्ते बासिल लीवस बासिल लीवस नेक्स्ट वी हैव नारियल नारियल खोकोनट कोकोनट नेक्स्ट वर्ड वी हैव कंडा या उपला आप बताएए आप इसे डेली यूज में क्या वर्ड देते कंडा या उपला काउ, डंग, केक इंग्लीश में कंडा या उपले के लिए और गोबर को काउ डंग कहा जाता है इसके लिए वर्ड है इंग्लीश में आश इसके लिए वर्ड है इसके लिए वर्ड है आईडल इसके लिए वर्ड है डेटी नेक्स्ट खंडीत मुर्ती जो खंडीत हो जाती है उसकी बात करे प्राग्नामेंटेड माला इसके लिए को इंग्लिश में कहेंगे हम गार्लैंड जो देवी देवता अपने सिंगार करते समय यूज करते है क्रॉन नेक्स्ट वर्ड वी हैव प्रसाद को इंग्लिश में कहेंगे ओफरिंग ओफरिंग नेक्स्ट वी हैव पुजारी पुजारी को कहते हैं प्रिस्ट इसको कहेंगे डेवोटी जो भगवान के उपर आस्था होती है इसके लिए वर्ड है फैत इसके लिए वर्ड है प्रार्थना या दुआ इसके लिए वर्ड है प्रियर Next we have प्रार्थना या दुवा करना इसके लिए प्रे भजन को कहेंगे हम Next word we have मंत्र मंत्र को कहेंगे चांट चांट त्रिशूल को कहेंगे ट्रिडेंट ट्रिडेंट Next word we have गदा जो हनुवान जी के पास होता है इसके लिए word है मैक चक्र जो विश्नु जी के हाथ में होता है इसके लिए word है इंगलिश में डिस्कस Next word we have बासूरी को कहेंगे फ्लूट Next we have Next word we have उपवास या बरत को कहेंगे फ्लूट And the next word is शुप महूरत शुप महूरत इसको ऐस्पिशियस टाइम And the next word we have is मंदीर मंदीर को कहेंगे टैंपल Next we have मस्जीद मस्जीद को कहेंगे मौस्क्यूट Next we have सामगरी पूजा की सामगरी इसके लिए है मटेरियल Next we have पूजा की सामगरी वर्शिप मटेरियल And the next word we have पूजा, अर्चना, इबादत या उपासना करना इसके लिए वर्शिप वर्शिप Next word we have पूजा की थाली इसको कहेंगे वर्शिप प्लेट वर्शिप प्लेट Next we have दीपक जो हम पूजा के टाइम जलाते लाम्प मिट्टी का दीपक अर्थ तेन या क्लाई लाम्प लाव जो दिए की लाव होती है इसको फ्लेम कहते है फ्लेम Next we have रूई की बाती इसको कहेंगे जो कॉटन की होती है कॉटन विक्स कॉटन विक Next we have गी कैरिफाइड बटर या तो इसे घी भी कह सकते हैं या कैरिफाइड बटर कैरिफाइड ब्रटर Next word we have कपूर जो पूजा में हम यूज करते हैं इसके लिए वर्ड है चैमफोर धूप बत्ती इसको कहेंगे इंसेंस Next word we have अगर बत्ती इसको कहेंगे इंसेंस स्टिक और जो स्टिक Next word we have धूप दानी इसको कहेंगे इसको कहेंगे इसको कहेंगे सेंसर And the next we have शंक कौँच कौँच Next we have पीतल की घंटी इसके लिए वर्ड है ब्रास बेल ब्रास बेल कलश इसके लिए वर्ड है उर्ण Next we have सुपारी जिसका हम पूजा में योज़ करते बेटल नट बेटल नट चंदन की लकडी इसके को कहेंगे सैंडल वूड सैंडल वूड Next we have गंगा जल ये लास्ट है होली वाटर होली वाटर Thank you for watching this video and मिलते हैं next video में Till then Bye Bye Take care of yourself and keep supporting Bye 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 झाल